पौधों को लगाने के बाद उनकी देखभाल करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर ऐसा हम लोग नहीं करते हैं तो हमारे पौधे सूखने लगते हैं या फिर पूरी तरीके से ख़राब हो जाते हैं। तो दोस्तों, अगर हम सभी लोग चाहते हैं कि हमारे पौधे सूखे नहीं और हमेशा हरे भरे रहें तो आप लौकी के छिलकों और अनाज के पानी से इस fertilizer को बनाकर अपने पेड़ पौधों को हमेशा हरा भरा रख सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel पर आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को subscribe करिए, जिससे कि आने वाली कोई भी नई जानकारी आप तक सबसे पहले पहुँच सके। दोस्तों, ये बनानी खाद बहुत ही आसान होती है, जिसे आप कुछ ही मिनटों में बना सकते हैं। ये एक नेचुरल fertilizer होती है और सिर्फ लौकी के छिलकों और अनाज के पानी और उसमें थोड़े से नमक को डालने से तैयार हो जाती है। तो चलिए देखते हैं कि ये नेचुरल fertilizer कैसे बनाई जाती है। इस fertilizer को बनाने के लिए 100 ग्राम यानी कि दो मुट्ठी लौकी के ताज़े छिलकों को लेना होता है और उसको किसी भी कांच या फिर प्लास्टिक के कंटेनर में 250 ml पानी डालकर ढककर 24 घंटे के लिए रख देना होता है। 24 घंटे के बाद दोस्तों पानी सहित छिलकों को ग्राइंड कर लेते हैं और इसका एक महीन पेस्ट इस तरीके से बना लेते हैं। अब इसके बाद इस बने हुए पेस्ट को छान कर अलग कर लेते हैं। इस छने हुए पानी में जो हम लोग दाल, चावल और सब्जी भिगोई होती है जिनमें, उनका पानी निकाल कर इसमें मिला देते हैं। इन सभी चीज़ों को अच्छे से छान कर एक सॉल्यूशन तैयार कर लेते हैं और इस सॉल्यूशन में थोड़ा सा नमक मिला देते हैं।
अब ये नेचुरल fertilizer बनकर तैयार है। इस नेचुरल fertilizer को हम लोग अपने पौधों पर स्प्रे के रूप में भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन मैं ये fertilizer दिन में बना रही हूँ और मेरे बगीचे में काफ़ी धूप है, इस वजह से मैं इसमें स्प्रे नहीं दिखा पा रही हूँ, क्योंकि स्प्रे केवल या तो सुबह करा जाता है या फिर सूरज डूबने के बाद में ही किया जाता है। मैं इसको आप लोगों को अपने पौधों में डाल के दिखाऊंगी। तो दोस्तों, इसको डालने के लिए सबसे पहले तो अपने गमलों की मिट्टी को चेक करना है। इसके लिए मिट्टी अच्छे से जब गमलों में सूखी हो तभी ये fertilizer डालना होता है और एक 10 से 12 इंच के गमले में एक बार यूज़ करने के लिए 200 ml fertilizer ये काफ़ी होती है। इसको अपने गमलों में 200 ml fertilizer डाल दीजिए।
इस बनी हुई नेचुरल fertilizer को किसी भी प्रकार के पौधे पर यूज़ किया जा सकता है। सब्जी वाले पौधों पर यूज़ करने से रिजल्ट काफ़ी अच्छा मिलता है। दोस्तों, आप जान लेते हैं कि इस नेचुरल fertilizer को डालने से पौधों पर क्या असर होता है। तो इस लौकी के छिलकों से बने हुए नेचुरल fertilizer में कई पोषक तत्व पाए जाते हैं, जैसे कि विटामिन बी, जिंक, पोटेशियम और कैल्शियम काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। अगर इसको हम लोग अपने पौधों पर रेगुलर डालते हैं तो यदि फूल नहीं आ रहे होते हैं तो जल्दी ही फूल आने लगते हैं। इसके अलावा अनाज के पानी में काफ़ी मिनरल्स पाए जाते हैं जो पौधों के लिए काफ़ी यूज़फुल होते हैं। जिंक और विटामिन बी मिट्टी को पोषक देने के साथ-साथ मिट्टी में नमी भी बनाए रखते हैं। दूसरा, इसमें जो हम लोग नमक का यूज़ करते हैं तो नमक और इस सोल्यूशन में जो पोटेशियम होता है उसकी वजह से मिट्टी में यदि किसी प्रकार का कोई कीड़ा होता है तो वो नहीं लगने पाता है या लग चुका होता है तो वो मर जाता है उसी में। दोस्तों, यदि आप लोग भी बनाकर अपने पौधों पर इस fertilizer को यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि रिज़ल्ट आपको बहुत जल्दी ही नज़र आएगा। दोस्तों, यदि मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा share और like करिएगा।